हेलो एवरीवन, मैं विनया आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत करती हूँ। तो आज हम बिल्कुल dhaba Style shev Tamatar saag यानी कि सब्जी बनाने जा रहे हैं। तो चलिए फिर इस स्पाइसी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन शुरुआत करने से पहले अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही में घंटे को भी दबाइए ताकि मेरी सारी अपडेट्स आप तक पहुँचे। तो सेव की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाला बना लेते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे कढ़ाई में एक चौथाई कटोरी कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल डाला है। अब इसे हम लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं नारियल को ब्राउन कलर आ चुका है। अब हम इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में हम एक बड़े साइज़ का प्याज काट के डालेंगे और इसके साथ ही हम छः से आठ लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे और इन सारी चीज़ों को भी हम मीडियम फ्लेम पे भून लेते हैं। तो प्याज को भूनते वक्त हम इसमें बस थोड़ा सा तेल भी डालेंगे ताकि हमारे प्याज अच्छी तरह से भून जाए। तो आप देख सकते हैं हमारे प्याज ब्राउन कलर के हो चुके हैं। तो अब हम इसे कढ़ाई से हटा देते हैं और इसी कढ़ाई में हम एक चम्मच जीरा भी भून लेते हैं। तो जीरे को हम बस एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे और उसके बाद गैस बंद कर देंगे। तो जीरा भी हमने भून लिया है। तो सारा मसाला हमारा रेडी हो चुका है। इसे हमने प्लेट में निकाल के ठंडा कर लेना है और उसके बाद हम इसे मिक्सर में पीस लेंगे। तो मसाला ठंडा हो चुका है, इसे हमने मिक्सर के बर्तन में डाला है। अब हम इसे बिल्कुल बारीक सा पीस लेंगे। अगर ज़रूरत पड़ी तो ही हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी हमें बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं डालना है इसमें। तो आप देख सकते हैं मसाला हमने अच्छी तरह से पीस लिया है। तो चलिए अब हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हम कढ़ाई में तीन से चार चम्मच तेल लेंगे। अब जैसे ही तेल गर्म हो जाता है तो जो मसाला हमने पीस के रखा था वो हम इसमें डालेंगे और इस मसाले को हमें तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे अच्छी तरह से भून लेना है। तो आप देख सकते हैं मसाले को तेल छूट चुका है। तो मसाला हमने बिल्कुल अच्छी तरह से भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी हम इसमें डालेंगे और उसके बाद हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला डालेंगे और इन सारी चीज़ों को हम मिला लेते हैं। तो अब मसाले को मिक्स करने के बाद हम इसमें आधा कटोरी गरम पानी डालेंगे। ध्यान रखिएगा कि स्पाइसी सब्जी बनाते वक्त आप उसमें गर्म पानी ही डालें, उससे आपकी सब्जी बहुत ही स्पाइसी दिखेगी। तो अब पानी डालने के बाद हम इसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हमें मसाले को दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेना है। आप चाहे तो ढक्कन रख के भी पका सकते हैं। तो तीन मिनट हो चुके हैं और हमारा मसाला बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक बड़े टमाटर की पेस्ट यानी कि प्यूरी और इसे हम मिला लेंगे।
और मिलाने के बाद हम इसे लो फ्लेम पे एक दो मिनट के लिए दोबारा पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि टमाटर पकने के बाद हमारी ग्रेवी को कितना सुंदर कलर आ चुका है। तो हमारी ग्रेवी बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया ऐड करेंगे। अब धनिया को मिक्स करने के बाद हम इसमें दो कटोरी गर्म पानी डालेंगे। और पानी डालने के बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब नमक डालने के बाद हम ग्रेवी को मिला लेते हैं और उसके बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे। बस अच्छे से उबाल आने तक हमें इसे पकाना है। तो आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी को अच्छे से उबाल आ चुकी है। हमारी ग्रेवी बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुकी है। अब हम गैस बंद करेंगे और गैस बंद करने के बाद हम इसमें स्पाइसी भुजिया यानी कि सेव डालेंगे। तो ये तीखी वाली सेव है जो हम इसमें डालेंगे। आप चाहे तो भुजिया सर्व करते वक्त भी डाल सकते हैं। तो भुजिया डालने के बाद हम सब्जी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो सब्जी हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बहुत ही यमी और टेस्टी ऐसी dhaba Style shev Tamatar की sabji हमने यहाँ पे बना ली है। आप इसे चपाती, चावल, ज्वार की रोटी किसी के भी साथ खा सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये लॉकडाउन स्पेशल स्पाइसी रेसिपी, ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में घंटी को भी दबाइए ताकि मेरी सारी अपडेट्स आप तक पहुँचे। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए खाते रहिए, खिलाते रहिए और देखते रहिए Vinaya Kakade's COOKING.